हेलो दोस्तों, नमस्कार। तो दोस्तों, आज हम बहुत ही स्वादिष्ट, हेल्दी और एक अलग तरीके से नाश्ता बनाने वाले हैं। तो चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पर देखिए मैंने पालक एक गुच्छा था, इसे मैंने काट कर साफ़ करके काट कर रख लिया है और इसे थोड़ा थोड़ा करके हम पैन में डालेंगे। पैन को गर्म कर लेंगे और उसमें बिना तेल के ही हम थोड़ा थोड़ा डालकर बस दो मिनट के लिए हम इसे उबालेंगे। बहुत ज़्यादा इसको उबालना नहीं है, बस हल्का सा ये नरम हो जाए ना, बस ऐसा ही चाहिए। पानी एकदम नीचे चला आएगा और हमारा जो पालक है ना वो हल्का सा नरम हो जाएगा। देखिए कलर भी बिल्कुल चेंज नहीं हुआ है और हमारा ये हल्का सा नरम भी हो गया है। अब उसी पानी में हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल। अब तेल को डालकर इसमें हम डालेंगे एक कटोरी, छोटी कटोरी से एक कटोरी प्याज और हरी मिर्च। हरी मिर्च यदि तीखा हो तो कम ही डालिएगा और यदि तीखा ना हो तो आप इसे ज़्यादा डाल सकती हैं। और थोड़े से इसमें डालेंगे हम अदरक। अदरक को ग्रेट कर लेंगे, आप चाहे तो इसे कटिंग कटिंग करके भी डाल सकती हैं। मैंने यहाँ ग्रेट कर लिया है। ग्रेट करने के बाद इसे थोड़ी देर के लिए उबालेंगे। जब ये उबलने लगेगा तब उसमें हम डालेंगे थोड़े से मसाले, एकदम बेसिक से मसाले डालेंगे। बस हल्दी डाला है और थोड़ा सा डालेंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। नमक डालने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, या फिर आप डालिए तो काली मिर्च और जीरा दोनों का पाउडर भी डाल सकती हैं और लाल मिर्च का जो है ना कुटी हुई लाल मिर्च भी डाल सकती हैं। पर मैंने यहाँ पर सिर्फ काली मिर्च का पाउडर डाला है और डालकर इसको उबालेंगे और इसका पानी को सुखा लेंगे। बस थोड़े ही देर में दो से तीन मिनट में ही है ना पानी एकदम सूख जाएगा और देखिए इस तरीके से हमारा तैयार हो जाएगा। बस ऐसे ही हमें बनाकर रेडी करना है। देखिए पानी हमारा सूख गया है, अब इसे हम ठंडा करने के लिए रख लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने धनिया पत्ता के जो डंठल होते हैं ना, इस डंठल को छोटा-छोटा बारीक-बारीक काट लिया है और काट कर इसमें हम डालेंगे। इससे बहुत अधिक मतलब स्वाद बढ़ जाता है, बहुत अधिक स्वादिष्ट लगता है। तो डंठल को क्या करते हैं, अक्सर हम लोग फेंक देते हैं, लेकिन ये डंठल बहुत काम की चीज़ है, इसमें बहुत अधिक मतलब ये स्वादिष्ट बना देता है रेसिपी को। अब हम लेते हैं आटा। आटा आपको जितनी ज़रूरत हो या आपके घर में जितने मेम्बर हो उसके अकॉर्डिंग आप जो आटा ले रही हैं उतना ही आटा लीजिए। और हमने जो पालक उबाल के रखा है ना, उस पालक को इसमें डालकर थोड़ा थोड़ा डालकर सेंक लेंगे। जो पालक है ना, आटे में पूरा एक साथ मत डालिएगा, थोड़ा थोड़ा करके डालिएगा। एक साथ डालने से क्या होगा ना, पता नहीं चलेगा कि क्या पता गीला भी हो जाए और जो आटा है वो गीला हो जाए। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो हमें क्वांटिटी का पता चलेगा कि हमारा गीला तो नहीं है। यदि गीला यदि आपका हो जाए, जैसे क्या होता है कि पालक कभी-कभी हम ज़्यादा डाल देते हैं, आटे से ज़्यादा पालक डालते हैं ना, तो हमारा जो हम आटा लगाते हैं ना तो वो गीला हो जाता है। तो इससे थोड़ा-थोड़ा यदि करके हम डालेंगे ना तो हमारे हमको पता भी चल जाएगा कि हमें कितना डालना है। थोड़ा सा बच भी जाएगा तो उसका हम चटनी वगैरह कुछ भी बना सकते हैं, और यदि नहीं तो थोड़ा सा और आटा को बढ़ा देंगे, हम उसी तरीके से उसमें गूँथ लेंगे। और हमने जो ये मिक्सचर तैयार करके रखा था ना, उस मिक्सचर को भी इसमें डालेंगे, क्योंकि हमने इसमें तो सब कुछ डाला है, अब हमें ऊपर से कुछ भी नहीं डालना है। अब आप सोचेंगे कि तो हम तो कटिंग करके ऐसे भी डाल सककर हम बना सकते हैं, तो जी बिल्कुल बना सकते हैं, लेकिन ऐसे आप डालकर आप बनाइएगा ना, ऐसे पका के बनाइएगा ना, तो आपके जो पराठे हैं ना बहुत टेस्टी लगेंगे और फूले-फूले भी बनेंगे। कई बार क्या होता है ना कि हम डाल देते हैं ना कच्चा, तो ये वो फूलता नहीं है, लेकिन आज मैं आपको बताऊंगी कि इस तरीके से यदि आप बनाएंगी ना तो आपके पराठे मतलब पालक के भी पराठे बहुत अधिक फूल फूल कर बनेंगे।
तो अब मैं बना रही हूँ चटनी, एकदम सिंपल सा चटनी आपको बनाना है। आपको जैसा चटनी पसंद आए तो वैसा भी बना सकती हैं। गाजर से मैं बना रही हूँ, एक गाजर काट दिया है और इसमें टमाटर डालेंगे, हरी मिर्च डालेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, अदरक और लहसुन। अभी यदि आप लहसुन खाती हो तो लहसुन भी डाल सकती हैं। इन सभी को डालकर अच्छे से इसको क्या करेंगे, चला लेंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ी सी तेल डाल देंगे तो हमारी जो चटनी है ना काफ़ी स्वादिष्ट बनकर रेडी होगी। वैसे तो इस पराठे के साथ चटनी अच्छी लगती है, आप चाहे तो दही भी खा सकती हैं, दही के साथ भी, या फिर आप रायता भी बना सकती हैं। तो आप किसी के संग भी इस पराठे को सर्व कर सकती हैं। तो देखिए हमारी चटनी जो है ना बन गई। चटनी में मैंने ना थोड़ा सा जीरा, कच्चा जीरा है ना वो डाल दिया है, इससे इसका स्वाद ना काफ़ी बढ़ गया आता है। हमने गाजर का जो चटनी बनाया ना ये बहुत टेस्टी लगता है। इस तरीके से बनाकर हम बच्चों को भी खिला सकते हैं, उनको पता भी नहीं चलेगा कि उन्होंने गाजर की चटनी खाई है और आपको इस चटनी में आपको स्वाद भी नहीं आएगा कि ये गाजर की बनी हुई है। अब हम बनाते हैं, अगला प्रोसेस शुरू करते हैं। अब बनाते हैं हम पराठे। जी हाँ, अब हम लेते हैं लोई। आटा जो लोई है वो हम रोटी से थोड़ा सा बड़ा लेंगे, तभी ये हमारे पराठे अच्छे बनेंगे। बड़ा ले लिया है और इस तरह से हम बेलेंगे। देखिए कितना स्मूथ सा दिख रहा है ना, अच्छा कलर भी अच्छा आया है और स्मूथ सा हो जाता है, ये फटता भी नहीं है और ये फूलेगा भी। देखिए हमने एक रोटी जितना बेल लिया है और बेल कर अब हम इसमें लगाएंगे हल्का सा तेल, चारों तरफ से इसका तेल लगा लेंगे। और देखिए इस तरीके से सरसों का तेल, मैं यहाँ सरसों का तेल ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ, रिफाइंड मैं कम ही यूज़ करती हूँ। मीठा वगैरह बनाना होता है तभी मैं रिफाइंड यूज़ करती हूँ, वरना मैं सरसों का तेल ही यूज़ करती हूँ। आप जो भी तेल यूज़ करते हो आप वो तेल यहाँ पर लगा सकती हैं। और जिस तरह से हम नॉर्मल पराठे बनाते हैं ना, बस वैसे ही पराठे को हम इस तरीके से मोड़ेंगे। इसको हल्का हल्का सा तेल लगाएंगे और तेल लगाकर इस तरीके से मोड़ लेते हैं। ऐसा करने से ना देखिएगा, मैं आपको आगे बताऊंगी, हमारे पराठे काफ़ी अच्छे फूले फूले से तैयार होते हैं। और इस तरीके से आप मोड़ लेंगे, मोड़ कर अच्छे से हम परथन में लगाकर और इसको बेल लेते हैं। आगे बढ़ने से पहले यदि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि एकदम अलग तरीके से मैंने आज पराठा बनाया है तो ये सभी को पता होना चाहिए कि इस तरीके से भी बनाया जा सकता है। तो आप इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से हमने पराठे को ना बेल लिया है, परथन लगा लगा के आप आराम से इसको सूखा आटा लगा लगा के आप इसको बेल लीजिए। आपको इसको जितना मोटा या जितना पतला बनाना है तो आप बना सकती हैं, बिल्कुल भी ये फटेगा नहीं और ये बहुत अच्छा तैयार होगा। देखिए मैंने बेल लिया है। अब उधर मैंने लोहे के तवा को गर्म कर रखा है और लोहे के तवा जब गर्म हो जाए तब इसको आप बनाइए, और खासकर लोहे के तवे पर बनाएंगे ना तो आपके पराठे काफ़ी अच्छे बनेंगे, काफ़ी टेस्टी लगेंगे। तो देखिए अब उधर मैंने तवे पर डाल दिया है और इधर दूसरा पराठे हम बेल कर रेडी कर लेंगे। तो ये बहुत जल्दी बन भी जाते हैं और काफ़ी टेस्टी भी लगते हैं, बहुत ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और स्वादिष्ट भी लगता है, है ना। एकदम नए तरीके से एकदम पराठे की ये रेसिपी क्या आपने इस तरीके से पहले बनाई है? यदि आपने नहीं बनाई होगी तो आप ज़रूर बनाइएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मैंने इस तरीके से पहले नहीं बनाई है।
तो आपको ये वीडियो कैसा लगेगा, कैसा लग रहा है ये ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। देखिए इस तरीके से हम पराठे को एकदम नॉर्मल पराठे की तरह मोड़ लेंगे। आप इसकी शेप साइज़ को भी चेंज कर सकती हैं। एक तिकोना पराठा होता है ना, उस तरीके से भी आप बना सकती हैं, या फिर आप चाहें तो गोल गोल भी बना सकती हैं, जैसे आपकी इच्छा हो या जैसे आप कंफर्टेबल हो वैसे आप बना सकती हैं। लेकिन पालक के उबाल कर बनाने से क्या होता है ना, ये एकदम काफ़ी सॉफ्ट हो जाता है। इसकी जो डंठल वगैरह भी होती है ना, वो भी सॉफ्ट हो जाती है। तो पराठे बनाने में और इसको पकाने में बहुत अधिक समय भी नहीं लगता है और ये टेस्टी भी लगते हैं और ये फटते भी नहीं हैं बनाते समय। तो देखिए अब इसको पलट देंगे। अब पलट कर इसमें अब हम तेल डालेंगे। तेल डाल डाल कर इसको ऊपर अलटते पलटते हुए इसको हम सेकेंगे। <clears throat> देखिए फूल रहा है ना, फूल जाता है, अच्छे से फूलता है। सारे पराठे फूल फूल कर तैयार हो जाते हैं। तो इस तरीके से आप पराठे को बनाइए। आप चाहे तो किसी के साथ भी मतलब इसको सर्व कर सकती हैं, सब्जी के साथ भी इसको खा सकती हैं, दही के साथ, रायता के साथ, चटनी के साथ, सॉस के साथ, अचार के साथ, इवन चाय के साथ भी ये काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाइएगा। और पालक तो मतलब पालक तो मेरे यहाँ तो किसी भी चीज़ में यदि पालक डाल देना तो सभी को बहुत पसंद आता है। और पराठे तो बस मत पूछिए, यदि रात को बनाए तो ये लोग सुबह भी मतलब मांगते हैं कि बस अभी पराठे वाला आटा बचा हुआ है तो आप फिर से पराठे बना दो। तो देखिए हमारे जो पराठे हैं ना बन गए हैं, दूसरा भी मैंने डाल दिया है। और देखिए पराठे कितने अच्छे लाल लाल अच्छे अच्छे लग रहे हैं ना, हरा भी लग रहा है, लाल भी लग रहा है, तो अच्छा टेस्टी लग रहा है देखने में भी, तो खाने में कितना अच्छा होगा। तो अब हम बना इसे सर्व कर लेते हैं। सारे पराठे हमारे बन गए हैं। एक एक पराठा करके मैंने थाली में डाल दिया है और चटनी के साथ इसको आप सर्व कीजिए। एक बार फिर से कहूँगी कि यदि आप सभी को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। यदि आप सभी को मेरा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, उन्हें भी पता चले कि इस तरीके से पराठे बनाना मतलब कितना आसान है और काफ़ी टेस्टी भी लगता है। तो ज़रूर से ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप लोग यदि कमेंट करके मुझे बताएंगे कि आप लोग को पसंद आया तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगेगा, क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत करते हैं और यदि कोई कमेंट करता है और लाइक करता है तो काफ़ी मोटिवेट होते हैं हम लोग। Thank you.